Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, अगर आप 12th पास हैं और मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं तब वैसे तो आपके पास काफ़ी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आफ्टर 12th medical field में बहुत सारी कोर्सेज अवेलेबल हैं, डिप्लोमा कोर्सेज हैं, बैचलर डिग्रीज़ हैं जो आप कर सकते हैं अपने चॉइस के अकॉर्डिंग। लेकिन उन्हीं में से मैं एक कोर्स है जिसके बारे में इस video में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। वह कोर्स है dialysis technician का। Career as a dialysis technician अगर आप अपना बनाना चाहते हैं तब आप video को एंड तक देखिएगा। मैं इस कोर्स के बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगी, full detail इस video में देने वाली हूँ। लेकिन video स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अब तक channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जैसे कि आप जानते हैं मैं अपने channel पर government job vacancies and courses के बारे में जानकारी देती हूँ, तो आपको ऐसा notification टाइम से मिल सके इसके लिए बेल आइकन को भी प्रेस करना होगा। साथ ही Friends, मैं आपको बता दूं मेरा एक और channel है जिसका नाम है logical Q N. Second channel है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। लॉजिकल क्यू एन channel पर आपको Hindi पहेलियाँ, riddles, reasoning questions, general knowledge questions आपको उस channel पर देखने को मिलेंगे। तो अगर आप ऐसी कोई जानकारी चाहते हैं, Hindi पहेलियाँ, रिडल्स, जनरल नॉलेज या रीजनिंग क्वेश्चंस आप सॉल्व करने में इंटरेस्ट रखते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप वहां से उस channel पर जाइए और channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आप video स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप एज अ dialysis technician अपना कैरियर बनाना चाहते हैं then आपको BSc in dialysis technology course करना होगा। इसमें डिप्लोमा कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। मैं यहाँ पर आपको बीएससी कोर्स के बारे में जानकारी दूंगी। सबसे पहले हम यहाँ पर डायलिसिस के बारे में जानकारी ले लेते हैं। डायलिसिस होता क्या है? डायलिसिस की ज़रूरत तब होती है जब हमारी बॉडी में किडनी अपना वर्क ठीक से नहीं करती है। जब कोई किडनी डिसीज़ हमको हो जाती है या किसी जिस पेशेंट को किडनी डिसीज़ है, मतलब कि किडनी अपना वर्क प्रॉपर नहीं कर रही है। किडनी का वर्क क्या होता है? किडनी हमारी बॉडी में फ़िल्टर का काम करती है। जो हमारी जो ब्लड रहता है, हमारे ब्लड से बेकार की जो चीज़ें, जो बेस्ट प्रोडक्ट रहते हैं, उनको फ़िल्टर करके बाहर निकालती है। लेकिन जब किडनी फ़िल्टर करना बंद कर देती है, जिससे हमारा ब्लड फ़िल्टर नहीं हो पाता है, ऐसी कंडीशन में डायलिसिस किया जाता है। ओके, सो डायलिसिस के बारे में आप जान गए हैं कि डायलिसिस एक्चुअल में होता क्या है। किडनी डिसीज़ जब जो किडनी डिसीज़ हो जाती है किसी को या किडनी वर्क प्रॉपर नहीं करती है, उस कंडीशन में फ़िल्टर करने के लिए मशीनों के द्वारा ब्लड को फ़िल्टर किया जाता है और इसी को हम डायलिसिस कहते हैं। तो अब आप समझ गए हैं डायलिसिस होता क्या है। अब अगर आप डायलिसिस dialysis technology में अगर आप कोर्स करना चाहते हैं तब आपको इसमें बीएससी कोर्स आप इसमें कर सकते हैं। वैसे जैसे कि मैंने बताया आप इसमें डिप्लोमा कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, वो भी कर सकते हैं, लेकिन आप बीएससी कोर्स करते हैं तो ये ज़्यादा बेटर रहता है। इसमें डिप्लोमा कोर्सेज कम ड्यूरेशन का रहता है, बीएससी का ज़्यादा रहता है। चलिए अब हम यहाँ पर देख लेते हैं एलिजिबिलिटी। ये कोर्स करने के लिए मैं मेंशन कर चुकी हूँ आफ्टर 12th। यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी है वो आफ्टर 12th आप ये कोर्स कर सकते हैं। आप साइंस सब्जेक्ट से अगर आपने 12th पास आउट किया है मिनिमम 50% मार्क्स के साथ, लेकिन जो रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट रहते हैं उनका थोड़ा सा रिलैक्सेशन दे दिया जाता है परसेंटेज में, तो आप यहाँ पर 12th पास आउट के बाद ये कोर्स कर सकते हैं। ड्यूरेशन की अगर हम बात करें, अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, जैसे कि नॉर्मल हम बीएससी करते हैं या कोई भी बैचलर डिग्री करते हैं तो ज़्यादातर 3 इयर्स का ये कोर्स कंप्लीट होता है। सो, इसी तरह ये भी जो BSc in dialysis technology course है वो भी 3 साल में आपका कंप्लीट हो जाता है। फ़ीस अगर हम देखें तो ओवरऑल इसका डिप्लोमा एंड जो ग्रेड बैचलर कोर्सेज हैं उसमें अगर हम देखें तो 50,000 से लेकर के 3 लाख में आपका ये कोर्स कंप्लीट हो जाता है। अब हम देखते हैं एडमिशन प्रोसीजर। एडमिशन प्रोसीजर क्या रहता है, तो वैसे इसका मेन रहता है एंट्रेंस एग्ज़ाम। आपको इसमें एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होता है तभी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। बट कहीं कहीं ऐसा होता है कि आपको जो आपकी परसेंटेज है उसके बेस पर मेरिट तैयार कर ली जाती है और उस तरह से आपको एडमिशन दे दिया जाता है। लेकिन अगर आप किसी अच्छे कॉलेज से, अच्छे इंस्टीट्यूट से अगर आप इसको करते हैं तो मैक्सिमम यहाँ पर देखा गया है कि इसमें एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू ही एडमिशन होता है। सो, ये तो हो गई एलिजिबिलिटी की बात। ड्यूरेशन क्या है, फ़ीस कितनी आपको लगेगी ये कोर्स करने में एंड एडमिशन प्रोसीजर क्या है, किस तरह से आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अब हम यहाँ पर देखते हैं सिलेबस। सिलेबस क्या रहता है, bsc in dialysis technology का सिलेबस क्या रहेगा। तो आप अगर ये कोर्स करते हैं तो आपको इसमें human anatomy and physiology, biochemistry, microbiology, pathology, dialysis system and equipments, renal disease, safety and hygiene, dialysis technique, so ये इसका सिलेबस है। इन सब के बारे में आपको स्टडी कराई जाती है, किस तरह से जो इंस्ट्रूमेंट है, जो मशीनें हैं उनका यूज करना है, किस तरह से आप ये पूरा जो प्रोसेस है एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, ये सारे चैप्टर आपको डीपली पढ़ाए जाते हैं। सो तो ये तो हो गई आपके सिलेबस की बात, आपका किस तरह से सिलेबस रहेगा, आप किस तरह से स्टडी करते हैं dialysis technology में। डिप्लोमा कोर्स अगर आप करते हैं उसमें भी सेम सिलेबस रहता है, बस थोड़ा सा इसमें कम कर दिया जाता है, लगभग सेम रहता है। अब हम देखते हैं यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटी। जॉब अपॉर्चुनिटी क्या है, अगर आप ये कोर्स करते हैं तो आप किस तरह से जॉब ले सकते हैं। तो आपको प्राइवेट एंड गवर्नमेंट दोनों ही सेक्टर में आपको जॉब मिल जाएगी अगर आप ये कोर्स करते हैं। Private and government hospital, health care institutes, college, universities, international health care में जॉब आप ले सकते हैं। अब आप जॉब आपकी जब लगती है तो वो as a dialysis technician, Medical assistant, nephrologist, lab technician, इस तरह से आप इसमें जॉब ले सकते हैं। तो आप अगर ये कोर्स करते हैं तो आपको जॉब के अच्छे चांसेस हैं। ऐसा नहीं है कि आप ये कोर्स करके आपको जॉब ना मिले या आपको नहीं मिलने में दिक्कत हो, तो ऐसा नहीं है। आप प्राइवेट, गवर्नमेंट किसी भी हॉस्पिटल में आप इजीली जॉब यहाँ पर ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं सैलरी की, आपकी सैलरी क्या रहती है। तो यहाँ पर स्टार्टिंग सैलरी बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार पर मंथ रहेगी। आप स्टार्टिंग सैलरी है आप प्राइवेट में लेते हैं देन आपकी थोड़ा कम रहती है, और अगर आप govt job आपको मिलती है तो वहाँ पर आपको सैलरी अच्छी मिल जाती है। और साथ में जैसे ही आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है आप आपकी जो सैलरी इंक्रीज़ हो जाती है। और ये भी डिपेंड करता है कि आप किस टाइप की जॉब ले रहे हैं। अगर आप हॉस्पिटल में कर रहे हैं, आप कॉलेज में हैं, एज अ लेक्चरर आप जॉब ले रहे हैं, तो ये आपकी जॉब जो आप जिस तरह से जॉब ले रहे हैं उस जॉब प्रोफाइल पर डिपेंड करता है कि आपकी सैलरी कितनी होगी। लेकिन एवरेज देखें तो आपका बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार स्टार्टिंग सैलरी आपको मिल जाएगी। ओके फ्रेंड्स, तो ये थी जॉब अपॉर्चुनिटीज़। इस video में मैंने आपको dialysis technology course के बारे में जानकारी दी है। bsc dialysis technology course के बारे में आप किस तरह से dialysis technician बन सकते हैं, डिप्लोमा कोर्सेज अवेलेबल है। साथ ही मैं आपको इंस्टीट्यूट बताऊं तो वैसे ऑल इंडिया में अगर हम देखें तो अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट हैं, लेकिन मैं नहीं कहूँगी, अगर आपको सूटेबल रहता है आपके ही स्टेट में आपके नज़दीक कोई इंस्टीट्यूट है, वहाँ से अगर ये कोर्स आप कर सकते हैं तो आप करिए, जहाँ से भी आपको सुविधा रहती है अगर आप इसमें इंटरेस्ट रखते हैं। सो, ये कोर्स करने के लिए एलिजिबिलिटी, ड्यूरेशन क्या है, फ़ीस कितनी लगेगी, एडमिशन आप किस तरह से ले सकते हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, सैलरी क्या है, ये सारे पॉइंट्स मैंने आपको इस video में क्लियर किए हैं। आशा करती हूँ आपको ये video helpful रहा होगा। आपको आपके करियर को चूज़ करने में अगर आप dialysis technician बनना चाहते हैं तो ये video आपको हेल्पफुल रहा हो। थोड़ा बहुत भी अगर आपको इससे आपके करियर को चूज़ करने में हेल्प मिलती है तो video को लाइक कर लीजिएगा, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि notification आपको government job vacancies and courses के टाइम से मिल सकेंगे। Thank you.